Hello, good afternoon to all of you. आज हम करेंगे rules for IUPAC nomenclature of unsaturated hydrocarbon. आज के हमारे रूल्स हैं एल्कीन और एल्काइंस के लिए कि अगर हमारी चेन में डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड लगा हो तो इसके तो बेटा वो लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करना वो तो वही रूल है, लेकिन कुछ रूल्स डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड के लिए ऐड होंगे, वो ध्यान से सुनो। जैसे ये फर्स्ट एग्जांपल है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, इसका नाम लिखना है। तो इसका नाम लिखने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लॉन्गेस्ट चेन ढूंढेंगे जिसको हम पेरेंट चेन बोलते हैं। लेकिन ध्यान रहे हमने वो पेरेंट चेन ढूंढनी है which includes the double bond. ऐसा ना हो कि हम लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट कर लें और बीच में जो डबल बॉन्ड है वो आए ही ना। चाहे कार्बन हमें कम करने पड़ जाएँ लेकिन डबल बॉन्ड बीच में जरूर आना चाहिए। जैसे ये फर्स्ट एग्जाम्पल है वन टू थ्री फोर फाइव, तो हम देख रहे हैं ये चेन एक तरीके से ये बन रही है बेटा ये, और दूसरे तरीके से चेन यही यही क्वेश्चन है। दूसरे तरीके से चेन बेटा कौन सी बन रही है, ये वाली बन रही है one two three four five six. इस साइड से हम ले रहे हैं तो यहाँ पर सिक्स आ रहे हैं, और इस साइड से ले रहे हैं बेटा तो यहाँ पर हमारे पास कितने आ रहे हैं, one two three four five आ रहे हैं। लेकिन इस केस में आपका डबल बॉन्ड इंक्लूड है और इस केस में डबल बॉन्ड इंक्लूड नहीं है, इसलिए ये नहीं होगा, ये वाली होगी इसका नाम। तो इसका नाम भी साथ साथ में लिखते हैं। इसका नाम क्या होगा बेटा, इसकी नंबरिंग कहाँ से होगी, इसमें भी आपको लोएस्ट और lowest set of locant rule apply करना पड़ेगा। तो यहाँ से इसका नाम क्या होगा बेटा, one two three four five, क्योंकि यहाँ से चलेंगे तो ये नंबर दूर आएंगे, ये लोएस्ट यही है, तो यहीं से नंबरिंग होगी। टू पोजीशन के ऊपर बेटा इथाइल है तो इसका हम नाम लिखेंगे टू इथाइल, हाइफन लगाना आगे, वन टू के फाइव है बेटा तो पेंट, फिर हाइफन, और अब देखना है कि डबल बॉन्ड कौन सी पोजीशन के ऊपर लगा है, तो हमारा डबल बॉन्ड वन पोजीशन के ऊपर लगा है, तो इसका नाम होगा वन ईन, ये नाम होगा बेटा इसका। नेक्स्ट है one two three four five six seven eight, जहाँ मर्जी से चले जाओ लॉन्गेस्ट चेन आपकी यही बनेगी क्योंकि इसमें कोई भी ब्रांच चेन नहीं है। रही बात बेटा नंबरिंग करने की, तो नंबरिंग देखो वन टू टू पोजीशन के ऊपर है, थ्री फोर फाइव एक फाइव पोजीशन के ऊपर है, सिक्स सेवन एट यहाँ से करें वन टू थ्री एक थ्री पोजीशन के ऊपर है, फोर फाइव सिक्स सिक्स ये नंबरिंग है।
ठीक है, तो कहाँ से करेंगे हम नंबरिंग, हम यहाँ से करेंगे क्योंकि टू फाइव सेवन है और थ्री प्लस सिक्स ये नाइन है, ये तो आप खुद भी कर सकते हो। तो क्या होगा, one two three four five six seven और एट। इसका नाम देखो, इसका नाम क्या होगा बेटा, सबसे पहले इसमें तो कोई मिथाइल ग्रुप नहीं है, इसका मतलब वर्ड रूट आएगा ऑक्ट, ऑक्ट। अब देखो डबल बॉन्ड किस पोजीशन के ऊपर है, टू, टू ईन और फाइव आइन, ये नाम होगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर डबल बॉन्ड है और ये यहाँ पे ट्रिपल है, तो इसके लिए ई कट दे, का, कट कर देनी है, अपना नाम होगा ऑक्ट टू ईन, क्योंकि फाइव आइन भी साथ में लिख रहे हैं, बस ये रूल इसमें थोड़ा सा चेंज है। ठीक है, क्लियर है। अब ये आपका सेकंड का नाम। अब थर्ड देखिए और एग्जांपल देखते हैं। देखो इसमें बेटा स्ट्रेट चेन यही बनेगी। रही बात नंबरिंग की, तो one two three four, one और फोर पे है, वन टू थ्री फोर। देखो बेटा दोनों साइड से ये फोर फोर पोजीशन पे आ रहा है। देखो बेटा one two three four, one और four five, one two three four, one और फोर फाइव। जब ऐसी सिचुएशन आ जाए कि दोनों साइड में यहाँ वन प्लस फोर फाइव आ रहा है, यहाँ भी वन प्लस फोर फाइव आ रहा है, दोनों सिचुएशन में अगर एक जै-, एक जैसे आ जाए तो हम क्या करेंगे, तो एक बात याद रखना, फिर अगर ऐसा केस हो जाए तो आपने क्या करना है, प्रेफरेंस आपने डबल बॉन्ड को देनी है, डबल बॉन्ड को प्रेफर करना है। ये इसकी, इसकी मैं बात बता रहा हूँ। ठीक है, तो इसका नाम क्या होगा, डबल बॉन्ड को करेंगे तो हम नेमिंग करेंगे यहाँ से। अब इसका नाम क्या होगा, कहीं से भी नेमिंग कर लो, वही, वही बात होगी। फाइव है, पेंट वन ईन और फोर फोर आइन, ये नाम होगा। ई का एक सा काट, काट देना अपना, ये नाम। ठीक है, अब उसके बाद अगली बारी आती है ये, ये कंपाउंड है बेटा, इसको मैं दोबारा लिख रहा हूँ, C H three C H double bond C H C और ट्रिपल बॉन्ड सी एच। अब देखो, अब इसका नाम क्या होगा, तो इसका नाम लिखने से पहले हमें वही लोएस्ट लोकेंट रूल देखन, देखना पड़ेगा बेटा। वन टू, इस साइड में चल रहे हैं तो टू पोजीशन पे आ रहा है, थ्री फोर, टू और फोर सिक्स, इस साइड से चल रहे हैं वन टू थ्री फोर और फाइव, तो यहाँ पर वन और थ्री फोर और इस साइड से टू और फोर सिक्स, तो इसका मतलब है नंबरिंग यहीं से होगी।
अब यहाँ पर ये केस सिचुएशन ऐसी नहीं है, ऐसी सिचुएशन नहीं है कि दोनों साइड से नंबरिंग आ रही थी तो हम जहाँ जैसे मर्जी है वो हम लिख ले, लेकिन अब यहाँ लोएस्ट लोकेंट रूल जो है वो अप्लीकेबल हो रहा है तो नंबरिंग हमारी इस साइड से चलेगी। अब इसका नाम क्या होगा, ये बेटा वन टू, तो यहाँ पर देखो इसका नाम फाइव है, पेंट। अब सिचुएशन देखो थ्री, थ्री के पेंट और थ्री के ऊपर आपका डबल बॉन्ड है, पेंट थ्री ईन और फर्स्ट पोजीशन के ऊपर है ट्रिपल बॉन्ड वाई आइन, तो इसमें भी ई कट देना है क्योंकि एक डबल बॉन्ड है एक ट्रिपल बॉन्ड है, तो यहाँ ईन में ई नहीं लिखेंगे, ये नाम होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है बेटा ये कंपाउंड। अब इसमें देखो वन टू थ्री, वन और थ्री, वन और थ्री, मतलब लो यहाँ पर ब्रांच चेन बेटा इस पे आ रही है तो ये नंबरिंग अब ऑब्वियसली यहीं से होगी वन टू थ्री और फोर, क्योंकि लोएस्ट नंबर हमने सब्स्टिट्यूएंट को देना है। इस साइड से करेंगे तो थ्री आएगा, ठीक है, ये नेमिंग है। अब इसका नेम नाम नेम लिखना है बेटा, टू पोजीशन के ऊपर है मिथाइल ग्रुप, तो हम लिखेंगे टू मिथाइल, वर्ड है ब्यूट, इसमें एक वर्ड हम ऐड करेंगे ब्यूटा। क्यों? जब कहीं भी डबल दो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, मतलब सेम बार दो बार हो, तीन बार हो, डबल बॉन्ड हो या ट्रिपल बॉन्ड हो, एक ही चेन में आते हैं, तो उसमें हम वर्ड रूट के साथ ए ऐड करते हैं। फिर सुन लो बेटा मैं क्या बोल रहा हूँ, एक चेन में दो बार डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, तीन बार, मतलब सेम टाइम जो है डबल या ट्रिपल बॉन्ड आता है, तो हम ए वर्ड रूट के साथ ए जोड़ देते हैं, तो इसका नाम हो गया ब्यूटा। फर्स्ट पोजीशन के ऊपर ये फर्स्ट पोजीशन है और ये थर्ड पोजीशन है, फर्स्ट ये कॉमा थ्री, दो बार आपका डबल बॉन्ड है तो डाई ईन ये नाम होगा, two methyl buta one three di ene. अब नेक्स्ट आ जाता है ना, नेक्स्ट है सी एच थ्री, इसमें बेटा वही one two three four five, one two three four five, जिस मर्जी पोजीशन से चल पड़ो, ठीक है, दोनों साइड में बराबर आ रहा है। इसका नाम क्या लिखेंगे, थ्री पोजीशन के ऊपर बेटा आपका मिथाइल है, थ्री मिथाइल फाइव है, पेंट दो बार ट्रिपल बॉन्ड है, ए फर्स्ट और फोर्थ पोजीशन के ऊपर है, one four di yne Y N E, क्योंकि अब यहाँ पर आपका जो वर्ड रूट है, सॉरी सुफिक्स है आपका, वो Y N E triple bond के कारण यहाँ di yne Y N E ये नाम इसका होगा। तो ये थे आपके UNSATURATED HYDROCARBONS, एल्कीन्स और एल्काइंस के लिए। अब नेक्स्ट आता है इसमें डबल, इसी में कि when all the double and triple bonds are present in molecule can not include in the longest chain, then we use the prefixes for the double and triple bond. अब क्या होगा, कई बार सिचुएशन बेटा ऐसी आ जाती है कि हमें डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को छोड़ना पड़ता है सब्सटीट्यूएंट के लिए। अब आप बोलोगे कि अभी सर ने बताया कि लॉन्गेस्ट चेन वो वाली सिलेक्ट करनी है कि जिसमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड आए, सही बात है, लेकिन कई बार सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि उस मॉलिक्यूल में आपके मान लो तीन बॉन्ड, तीन बार डबल बॉन्ड दिए हैं, चार बार डबल बॉन्ड दिए हैं, और उन जो जितनी बार ये डबल बॉन्ड दिए हैं या ट्रिपल बॉन्ड दिए हैं वो हमारे पास पॉसिबिलिटी नहीं है कि उनको हम सभी को हम चेन में लेके चलें। हो सकता है ऐसी चेन बन रही है कि जिसमें एक को हमें छोड़ना पड़ रहा है। एग्जाम्पल जब करेंगे तो आपको इजी लगेगा, बट उसके लिए भी एक प्रोसीजर है। क्या करेंगे उसके लिए, हम क्या करेंगे, अगर हमारे पास किसी भी डबल बॉन्ड वाले को एज ए सब्सटीट्यूएंट मानना पड़े तो उनके लिए हमारे पास अलग नेमिंग है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो चेन में C H two double bond रह गया, तो बेटा इसका हम प्रीफिक्स जो हम यूज़ करेंगे मिथ-, methylene, M E T H Y L E N E. अगर C H three C H double bond हो तो हम इसका नाम यूज़ करेंगे ethylidene. C H two double bond C H, ये कॉमनली ये मिलेगा ये, इसका हम बोलेंगे एथिनाइल या फिर विनाइल। और C H the triple bond C हो तो इसको हम बोलेंगे बेटा इथाइनाइल, मतलब E T H Y N Y L. ये इस ऐसी सिचुएशन के लिए हमारे पास ये एज ए प्रीफिक्सेस आएँगे।
जैसे एग्जांपल दे, देखो बेटा, ये हमारे पास चेन है। तो फर्स्ट रूल तो क्या है कि लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट कर ली, लोएस्ट लोकेंट रूल अप्लाई कर लिया। आप देखो एक बॉन्ड यहाँ पर हम देख रहे हैं तीन बॉन्ड हैं, वन टू थ्री। अब हमारे पास ऐसी सिचुएशन है ही नहीं कि हम ऐसी चेन हम बना ही नहीं सकते कि हम इन तीनों डबल बॉन्ड को बीच चेन में लें, नहीं ले सकते, आप देख रहे हो। फिर क्या है, फिर वही अगर हम वन टू थ्री फोर इन दोनों दो बॉन्ड को डबल बॉन्ड को हम चेन में ले रहे हैं तो यहाँ पर कार्बन जो है वो चार इंक्लूड हो रहे हैं, चार आ रहे हैं। अगर हम इन दो को ले रहे हैं तो देखो one two three four five, तो इसका मतलब लॉन्गेस्ट चेन जो है वो आपकी इस केस में बन रही है। और ये, ये जो ग्रुप है इसको छोड़ करके, ठीक है, अब हमें इसका नाम लिखना पड़ेगा क्योंकि हमें पता है कि double bond C H two हो तो हमारे पास प्रीफिक्स ही लग गया मिथाइलिन। तो बेटा क्या नाम होगा, नंबरिंग करेंगे, इसकी नंबरिंग कहाँ से आएगी, देखो one two three one two three, ठीक है, जहाँ मर्जी तो number one two three four five. क्या नाम होगा बेटा, थ्री पोजीशन के ऊपर ये देखो थ्री, क्या नाम है, मिथाइलिन, मिथाइलिन फाइव है, पेंट डबल बॉन्ड दो बार है, तीन बार है, तो बेटा मैंने क्या कहा था, ए ऐड करना है, पेंटा वन और फोर्थ पोजीशन के ऊपर आपका डबल बॉन्ड है, दो बार है, तो वन फोर डाइईन ये नाम होगा बेटा इसका। इसका क्या नाम होगा, three methylene penta one four diene. दूसरी एग्जांपल लेते हैं बेटा, इस सेकंड एग्जांपल में देखो, इसमें ये ट्रिपल बॉन्ड है, इसमें ये डबल बॉन्ड है और इसमें ये डबल बॉन्ड है, तो इसमें भी हमें एक, एक, एक छोड़ना पड़ेगा। तो एक छोड़ने के लिए पहले हम यहाँ से चेन बनाएंगे। तो बेटा चेन तो हमारे पास one two three four five six, one two three four five six seven, तो इसका मतलब है हमारे पास चेन जो है तो यही बन रही है, ठीक है। ये आप हमारे पास क्या आ गया, ये एज ए प्रीफिक्स मतलब सब्स्टिट्यूएंट हम बात करेंगे, प्रीफिक्स लगेगा। इसका नाम लिखेंगे, इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा one two three four, four के ऊपर बेटा C H double bond C H two है, तो C H double bond C H two क्या है, एथिनाइल, तो इसका नाम होगा फोर एथिनाइल हेप्ट, हेप्ट आएगा और वन ईन और उसके बाद five, one two three four, ये फाइव है, फाइव आयन, ये नाम होगा बेटा इसका। अब यहाँ पर जैसे इस केस में पेंटा था, पेंटा नहीं आया क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड, एक डबल बॉन्ड है, एक ट्रिपल बॉन्ड है। मैंने कहा था अगर सेम सेम टाइम में डबल हो, दो बार हो, तीन बार हो, ट्रिपल हो, तब जाके हम ए जोड़ते हैं। क्या नाम हुआ इसका? नाम हुआ four ethynyl hept one ene five yne. ठीक है बेटा, नेक्स्ट आता है ये, ये देखो वन टू, यहाँ पे डबल बॉन्ड जो है ट्रिपल बॉन्ड है। अब इस सिचुएशन में हमें क्या करना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, one two three four five six seven है, one two three four five six seven है यहाँ पर है, तो ये डबल बॉन्ड जो है वो हम ले रहे हैं। इसका मतलब हमें ये सब्स्टिट्यूएंट छोड़ना पड़ेगा, हमें ये, ये वाली सिलेक्ट करनी पड़ेगी ये। अब C triple bond C H हमें पता है हमारे पास है, इसका नाम क्या है, एथिनाइल। ठीक है, तो one two three four five position के ऊपर है, हम इसका नाम लिखेंगे five ethynyl, one two three four five six seven, seven hept, double bond है बेटा, चेन में दो तीन बार है, हेप्टा, वन थ्री सिक्स और साथ में ट्राई ईन, ये नाम है। देखो बेटा फाइव, पाँच, फाइव पोजीशन के ऊपर आपका ये सब्स्टिट्यूएंट कौन सा है बेटा, एथिनाइल, फाइव एथिनाइल, सेवन है हेप्ट, हेप्ट, डबल बॉन्ड है, मैंने कहा था दो या तीन बार सेम टाइम हो लगे हो तो ए लग रहा है हेप्टा, फर्स्ट पोजीशन के ऊपर, थर्ड पोजीशन के ऊपर और सिक्स पोजीशन के ऊपर डबल बॉन्ड है, तीन बार है बेटा, तो ट्राई ई। नेक्स्ट एक नाम और लेते हैं, ये है बेटा। तो इसमें क्या करेंगे, इसकी फिर वही बात है, वन टू हमें देख रहे हैं, one two three four five, one plus three four है, वहाँ यहाँ से करेंगे तो यहाँ अलग अलग आएगी, तो हमारे पास नेमिंग यहाँ से चलेगी। क्या नाम होगा, वन टू क्लोरो, प्रीफिक्स हम पहले लेना पड़ा, सेकंड पोजीशन के ऊपर है, टू क्लोरो थ्री इथाइल, ये इथाइल लगा हुआ है, फाइव है, पेंट, डबल बॉन्ड बेटा दो बार है, ए लग गया पेंटा, फर्स्ट और फोर पोजीशन के ऊपर आपके डबल बॉन्ड है, तो वन फोर डाई ई, ये नाम आ गया।
ठीक है, ये थे आपके अनसैचुरेटेड एल्कीन और एल्काइंस के। <clears throat> एक नाम हमारे पास बेटा इस तरीके से भी आ जाते हैं ऐसे नाम लिखने। तो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम बेटा सिंपल है, मैंने आपको कहा था ये एक कार्बन, ये दूसरी कार्बन है, ट्रिपल बॉन्ड है बीच में, ये तीसरी कार्बन, ये चौथी, ये पांचवी, ये छः, सात और ये आठ। ठीक है, अब देखो ये कार्बन, ये कार्बन, कार्बन, इसका मतलब तीन है, तीन कार्बन है। तो तीन कार्बन है तो इसका मतलब सब्स्टिट्यूएंट है, ये क्या बन जाएगा? प्रोपाइल। तो इसका नाम क्या होगा? इस तरीके से अगर मैं लिखना चाहूँ तो इसका नाम क्या होगा? देखो इसका नाम क्या होगा बेटा, फाइव के ऊपर प्रोपाइल है तो हम लिखेंगे फाइव प्रोपाइल, आठ है तो ऑक्ट, टू पोजीशन के ऊपर ट्रिपल बॉन्ड है, टू आयन, ये होगा, ये नाम होगा। और अगर आसान करना हो बेटा तो इसको हम इस फार्मूले में हम लिख सकते हैं। देखो आठ है कार्बन है तो ये एक कार्बन ये आएगी बेटा ऐसे, ये बनेगी सी एच थ्री, आगे C H two, C H two, तीन हो गए, फिर सी एच, उसके बाद ये तीन लगे हैं प्रोपाइल लगे हैं, C H three, C H two, C H two, C H three, ये एक कार्बन यहाँ ये नीचे सी एच टू, फिर यहाँ C H three, one two three four five six, one two three four five six, ये हो गया। आगे यहाँ के आ गया ट्रिपल बॉन्ड, फिर सी और लास्ट में C H three, one two three four five six seven और एट, ये होगा। अब तो नाम कर लोगे, देखो बेटा one two three four five six seven eight, क्या कहा था मैंने नाम? फाइव प्रोपाइल। देखो फाइव पोजीशन के ऊपर ये प्रोपाइल लगा है, आठ है ऑक्ट, टू, ये टू पोजीशन के ऊपर आपका ट्रिपल बॉन्ड है और आयन बन गया। मतलब इसको हम इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं, ऐसे बना के लिख सकते हैं। तो ये था बेटा आज का आपका टॉपिक कि एल्कीन और अल्काइन का हम नाम क्या लिखेंगे। इसमें कुछ रूल्स ऐड हुए हैं कि डबल बॉन्ड एक बार आए, दो बार आए, तीन बार आए, बीच में डबल हो, ट्रिपल हो, लोएस्ट लोकेंट रूल एप्लीकेबल हो, नहीं हो तो कैसे करना है। अगर सारे के सारे डबल और ट्रिपल बॉन्ड आपके चेन में नहीं आते हैं, कुछ को हमें एज ए सब्स्टिट्यूएंट लेना पड़ता है, प्रीफिक्सेस लेना, तो उनके हम प्रीफिक्सेस कैसे लिखते हैं, कैसे उनके हम नाम लिखते हैं। तो I hope बेटा कि ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब इसके बाद इन्हीं रूल्स में आगे हम बढ़ेंगे, हम अब इंक्लूडिंग करेंगे कि एक फंक्शनल ग्रुप साथ में ऐड हो, फिर नाम कैसे लिखेंगे। Good bye, take care, keep watching.